Good morning students. I hope कि आप सभी लोगों ने एग्ज़ाम्स दी होगी और बहुत अच्छे से दी होगी, है ना? क्योंकि आप लोगों ने सभी ने सारे वीडियोस भी देखे थे, रिवीजन भी किया था और जो मैंने आपकी एग्ज़ाम कॉपीज़ चेक की उसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आपने राइट भी की है। कुछ लोगों ने तो अपने खुद के व्यूज़ भी उसमें राइट किए हैं। So it's very good, well done. अब हमें क्या करना है, सेकेंड सेम का Lesson-5 स्टार्ट करना है। सेकेंड सेम मीन्स हमारी फर्स्ट फोर, अ, जो लेसन्स थे वो हमने कंप्लीट कर लिए थे हमारी एग्ज़ाम के लिए। अब हम अपनी एनुअल एग्ज़ाम के लिए क्या करेंगे, अपना बचा हुआ आधा कोर्स कंप्लीट करेंगे। तो आज हम कैसे स्टार्ट करेंगे, Lesson-5 से, जिसका नाम है कैलिडोस्कोप। ओके, अब ये कैलिडोस्कोप क्या होता है, जब हम बुक में इस लेसन को पढ़ेंगे तो हमें और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो let us start. ये जो स्टोरी है एक फ़नी इन्वेंशंस के बारे में है। कुछ लोगों ने कैसे फ़नी इन्वेंशंस किए, मतलब पहले तो वो कुछ और बनाने वाले थे पर बनते बनते कुछ और बन गया। इन्वेंट तो वो कुछ और करना चाह रहे थे पर इन्वेंट कुछ और ही कर दिया उन्होंने। इस लेसन में हम अलग-अलग वर्ड्स को पढ़ेंगे, नए-नए इक्विपमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। जो हम आज के टाइम पे जो चीज़ें यूज़ कर रहे हैं वो पहली बार कैसे बनी, कैसे किसी के दिमाग में आया कि ये कैसे बना। मान लो जैसे हमारे पास ये सामने पिक्चर दी है, वो दी है व्हील की। किसकी पिक्चर दी है? पहिए की। पर पहले उसने क्या बनाया, जो हमारे यहाँ आदि मानव था उसने पहले क्या बनाया, स्क्वायर बनाया। फिर उसने सोचा ये स्क्वायर को तो रोल करना बहुत मुश्किल है, तो फिर उसने क्या सोचा, दिमाग लगाया कि मैं यदि सर्कल गोल राउंड की कोई चीज़ बनाऊंगा तो वो ज़्यादा अच्छे से क्या होगी, रोल होती जाएगी। तो देखो लास्ट में उसने उस कार्ट में वो रोल, वो व्हील लगा दिया। तो पहले क्या बना रहा था, लास्ट तक बनाते बनाते उसने क्या बना दिया। ऐसे बहुत सारे इन्वेंशंस के बारे हम, बारे में हम इस लेसन में पढ़ेंगे। हम इसमें क्या प्रैक्टिस करने वाले हैं, कंपैरेटिव एडजेक्टिव्स के बारे में और स्पेलिंग जिस जो कि एंड होती है एफ यू एल फूल पर, ठीक है। हम उन स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस करेंगे। हम टीम में वर्क कंप्लीट करेंगे और नए-नए इन्वेंशंस के बारे में पढ़ेंगे। आइए हम देखते हैं, जो मैंने अभी आपको बता दिया कि पहले ये इन्वेंशन क्या था और लास्ट तक आते आते क्या हो गया। अब आपको यहाँ पर क्या दिया हुआ है वार्म अप में, यहाँ पर आपको दिया हुआ है how many new words can you make from the word inventions. आप इस वर्ड इन्वेंशन से कितने नए शब्द बना सकते हो। Write the new words in the table. आपको नए वर्ड्स टेबल में राइट करना है। Give yourself points for each word. आपको खुद से पॉइंट भी देना है। यदि आपने एक वर्ड बनाया तो वन पॉइंट, टू वर्ड्स बनाए तो टू पॉइंट्स। जितने ज़्यादा लेटर आप बनाओगे उतने ज़्यादा पॉइंट्स आपको मिलते जाएंगे, ठीक है। सो let us start. हमारे पास एक तो गिवन है, एक मैं आपको बनाकर बताऊंगी और बाकी आप खुद बनाएंगे। ओके, सबसे पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि टू लेटर वर्ड्स कौन से बन रहे हैं। तो I N हो गया। अब हम यहाँ पर I T I I T it भी राइट कर सकते हैं, ओ एन ऑन भी राइट कर सकते हैं। ऐसे ही दो आप बनाएंगे। अब हम थ्री लेटर वर्ड्स में देखिए आप क्या लिख सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं V E N V, V E N van. और फोर लेटर वर्ड्स में हम क्या लिख सकते हैं, तो बहुत सारे वर्ड्स बन सकते हैं। आप सर्च करेंगे तो पता चलेगा। जैसे यहाँ पर T I N S teens भी हो सकता है। तो हम चेक करेंगे तो हमें बहुत सारे टू लेटर, थ्री लेटर और फोर लेटर वर्ड्स मिलते जाएंगे। ठीक है, अब हम लेसन को स्टार्ट करते हैं। लेसन्स को हम स्टार्ट ऐसे करेंगे कि इसके पहले कैरेक्टर्स पढ़ेंगे, क्योंकि एक प्ले है, ड्रामा है। ये जो लेसन क्या है, एक ड्रामा के रूप में आपको गिवन है। नरेटर, स्टोरी टेलर कौन है? जो स्टोरी टेलर होता है, जो कहानी कहता है, उसे हम नरेटर कहते हैं। तो एक तो हमारे पास नरेटर है जो हमें स्टोरी सुना रहा है, तो जहाँ जहाँ आपको नरेटर मिलेगा तो आप समझ जाएंगे कि हमें स्टोरी कहने वाला है, वो हमें स्टोरी सुना रहा है। दूसरा है हमारे पास एम्परर। कौन है दूसरा? एम्परर, राजा है। तीसरा कौन है? पैलेस सेज। पैलेस यानी महल का, सेज यानी साधु। महल में एक रहने वाला साधु है तो पैलेस का सेज है। एक, एक इन्वेंटर वन, जो नई नई खोज करते हैं ना, उन्हें इन्वेंटर कहते हैं। तो एक इन्वेंटर वन है, टू है, थ्री है, फोर है। ऐसे कितने इन्वेंटर्स हैं? फोर इन्वेंटर्स हैं। और एक साइन करियर है, एक अदर इन्वेंटर है, एक और इन्वेंटर है जो बड़ा वाइज मैन है। एंड वुमेन और palace attendants. Okay, other inventors हैं, एक नहीं है, बहुत सारे और भी इन्वेंटर्स हैं जो बड़े बुद्धिमान हैं। वो औरतें भी हैं, आदमी भी हैं उन इन्वेंटर्स में, ठीक है, जो पैलेस में प्रेजेंट हैं। तो अब हम स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। हम इस स्टोरी में पढ़ने जा रहे हैं। You are going to read a play about a, you are going to play about an emperor who asked his wise men and women to invent useful things. What sort of things do you think they invented? अब यहाँ पर राजा जो है, हम इस स्टोरी में पढ़ने वाले हैं कि राजा जितने भी इन्वेंटर्स होते हैं, जितने भी खोज करता होते हैं, नई नई खोज करते हैं, वो अपने महल के वाइज मैन और वुमेन से कहते हैं कि मुझे कुछ यूज़फुल चीज़ें इन्वेंट करके बताओ। तो देखेंगे हम इस स्टोरी में कि वो लोग क्या इन्वेंट करते हैं। अब नरेटर क्या करता है यहाँ पर, it is said, narrator story start कर रहा है, ध्यान से सुनना। नरेटर कह रहा है, it is said that the great emperor of all emperors once called for all his wisest and cleverest people to gather at the royal palace. Royal palace यानी राजमहल। अब ऐसा कहा जाता है, नरेटर स्टोरी स्टार्ट कर रहे हैं, ऐसा कहा जाता है कि महान एम्परर ने, राजाओं के राजा ने एक बार सभी बुद्धिमान, सभी चतुर लोगों को इकट्ठा किया राजमहल में। उसमें वॉइस मैन भी थे, वुमेन भी थी, सभी लोग एम्परर के सामने आकर इकट्ठा हुए। अब वहाँ पर जब वो इकट्ठा हुए तो एम्परर क्या कहते हैं, ठीक है। यदि आपको यहाँ पर दिख रहा है ट्रम्पेट, फैनफेयर, एम्परर, तो यहाँ हमारे पास इनके सभी के मीनिंग्स है, ठीक है। और ट्रम्पेट मीन्स क्या होता है, एक जिसे शायद आ, हम कह सकते हैं सितार वादन ऐसा होता है ना, पुराने समय में शहनाई टाइप होता था, उसे ट्रम्पेट कहा जाता है। ये एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है। तो यदि हमारे गांव की लैंग्वेज में कहे तो ढोल बजा बजा के डोंडी बोलते हैं उसको, डोंडी पीटना बोलते हैं। क्या कहते हैं कि वो पीटी जाती है और सबको अनाउंस किया जाता है कि सभी को राज दरबार में इकट्ठा होना है, सभी होशियार लोगों को राज दरबार में इकट्ठा होना है। तो ऐसे ही उन्होंने वहाँ पर सभी लोगों को, सभी समझदार लोगों को इकट्ठा होने के लिए कहा। अब एम्परर सभी से कहते हैं वाइस सेजेस, मतलब बुद्धिमान संतो, I wish you all to go away for ten years and invent useful things. Whoever invents the most useful things of all will win 3500 chocolate biscuits. They all move off enthusiastically, talking and making plans. Inventors could act out, designing and constructing various invention. अब यहाँ पर राजा कहते हैं कि तुम सभी टेन इयर्स के लिए जाओ, मतलब दस साल देता हूँ मैं तुमको, इन्वेंट करो न्यू यूज़फुल थिंग्स, और जो सबसे ज़्यादा मोस्ट यूज़फुल थिंग इन्वेंट करेगा मैं उसको three thousand five hundred chocolate biscuit देने वाला हूँ। सब बड़े एंथुसियास्टिक थे, सब बड़े हैप्पी थे, बड़े उत्साह के साथ सब गए कि अपने अपने प्लान लेके हम तो ये बनाएंगे, हम ये इन्वेंट करेंगे, वो इन्वेंट करेंगे, अपनी अपनी डिज़ाइन सोच कर गए दिमाग में, हम ये कंस्ट्रक्ट करने वाले हैं। और एक साइन बोर्ड दिखाई देता है हमें स्टेज पे, ये स्टेज पे ड्रामा चल रहा है, तो एक साइन बोर्ड दिखाई देता है, उस पर लिखा होता है टेन ईयर्स लेटर। आपने मूवी देखी होगी तो उसमें लिखाते हैं ना, लिखा हुआ बताते हैं, क्या बताते हैं कि पंद्रह दिन बाद, दस दिन बाद, दो साल बाद, और स्टोरी जो है दो साल आगे बढ़ जाती है। ऐसे ही यहाँ पर एक साइन बोर्ड स्टेज पे बताया जा रहा है टेन ईयर्स लेटर। अब दस साल बाद बता रहे हैं, क्या हो रहा है दस साल बाद। नरेटर कहता है दस साल बाद, after ten long years, a queue began to gather outside the palace of the great emperor of all emperors. One by one the people were asked in to show the emperor their invention. अब यहाँ पर एक के बाद एक राजाओं के राजा के सामने सभी अपने अपने इन्वेंशन बता रहे हैं, सभी एक क्यू में लाइन बनाकर खड़े हैं। पैलेस के जो सेज हैं वो आते हैं और बताते हैं नंबर two hundred and forty seven. अब यहाँ पर सेज का मीनिंग सिर्फ संत नहीं होता है, ठीक है। सेज का मीनिंग यहाँ पर आपको इस स्टोरी में और एक बताया जा रहा है, that is wise man.
ये वर्ड दो लोगों के लिए यूज़ किया जाता है, एक तो बुद्धिमान व्यक्ति के लिए और दूसरा किसके लिए यूज़ किया जाता है, जो कि संत महात्मा होते हैं उनके लिए भी ये यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर जितने भी वो चतुर लोग थे उन सभी को बुलाया गया महल में। अब एक आया आगे और कहने लगा number two hundred and forty seven. Emperor कहने लगे ये क्या इन्वेंशन हुआ ओल्ड वुमन? ये पहले से जो जो आई थी ये कौन थी? ओल्ड वुमन थी जिसने नंबर बताया number two hundred and forty seven. अब वो इन्वेंटर वन आया सामने और क्या कहने लगा, kneeling at the feet of the emperor, kneeling, sorry kneeling यानी घुटनों के बल झुककर उसने प्रणाम किया राजा को। पहला इन्वेंटर आया और कहने लगा, अभी आपको एक क्वांटिटी दिखाई दी गई थी सामने, क्या बोला था उसने, 247। इसका मीनिंग है कि टू फोर्टी सेवेंथ नंबर का इन्वेंटर अब आने वाला है, ठीक है। अब टू फोर्टी सेवन का नंबर का जो इन्वेंटर आया, खोज करता आया, उसने राजा के सामने झुककर प्रणाम किया और उसने कहा I have invented wide screen wipers for spectacles your highness. मैंने वाइड स्क्रीन के स्पेक्टेकल्स बनाए हैं महाराज। अब एम्परर कहते हैं excellent, very useful for when it is raining. जब रेनिंग मतलब बारिश होगी तो ये बहुत यूजफुल होंगे क्योंकि मेरे कांच के सामने बिल्कुल भी पानी नहीं टिकेगा। वाइपर होता है ना, ऐसे वाइपर लगा दी उसने उसके चश्मे में। Not a prize winning winner though, I am afraid. Inventor one shuffles off. वो राजा कहते हैं कि हाँ बनाया तो बहुत अच्छा है पर ये प्राइज विनिंग नहीं है। अब बेचारा इन्वेंटर वहाँ से चला जाता है। पैलेस का सेज आकर, मतलब वहाँ का जो मेन हेड है वो आता है और फिर वो नंबर बोलता है two hundred and forty eight. तो दो सौ अड़तालीसवें नंबर पे जो भी रहता है वो सामने आ जाता है और उससे कहते हैं मूव अलोंग प्लीज़, आगे आइए। इन्वेंटर टू बताता है क्राउचिंग, सिर को खुजाते हुए at the feet of the emperor, emperor के सामने सिर झुकाता है पैर पर, और great emperor I have invented square tomatoes. वो कहता है पता है राजा मैंने क्या बनाया है, स्क्वायर टोमेटोज बनाए हैं। मैंने कैसे टोमेटोज उगाना सीख लिए, जो स्क्वायर हो। हमने टोमेटो कैसे देखे, जो थोड़े सर्कल में होते हैं, एग शेप में होते हैं, है ना, पर उसने कैसे टोमेटो उगाए, स्क्वायर टोमेटो उगाए। तो एम्परर कहते हैं वेरी गुड ओल्ड मैन, बहुत यूज़फुल है ये टोमेटो तो, क्योंकि हम इसे बॉक्सेस में कहीं भी पुट कर सकते हैं, पर प्राइज़ विनर नहीं है, मुझे डर लग रहा है कि तुम प्राइज़ विन नहीं कर पाओगे। अब नरेटर अगले न, टर्न का नंबर बोलता है, just kept on coming and coming, ten years had resulted in some very creative thinking indeed.
नरेटर कहते हैं कि ये दस सालों में बहुत सारे क्रिएटिव लोग जो थे बाहर आए, एक के बाद एक के बाद वो नाम लेते जा रहे थे। पहले सेज सेज आता है और अगला नंबर बताता है, मतलब 248 के बाद नंबर 356 तक कोई भी अच्छा पर्सन नहीं आता है। इन्वेंटर थ्री आता है, खोजकर्ता तीसरा आता है और बताता है उसके इन्वेंशन को वो अपने आँखों के सामने रखता है, अब फॉर ऑल टू सी, मतलब ऐसा रखता है कि सब देख पाए, और कहता है great emperor of emperors, I have invented a pencil that sharpens itself. मैंने एक ऐसी पेंसिल बनाई है जो खुद ही शार्पन हो जाए, उसे छिलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, खुद ही शार्पन हो जाती है। तो एम्परर कहते हैं I like it, very useful when you are too tired to use a pencil sharpener, but not a prize winner, I am afraid. Emperor कहते हैं अरे बहुत यूजफुल है ये तो, जब हम पेंसिल छिल छिल कर थक जाएँ तो हम बिना छिले इस पेंसिल को यूज़ कर सकते हैं, मतलब ये अपने आप शार्प हो जाएगी, पर ये प्राइज विनिंग नहीं है ऐसा मुझे लगता है, I am afraid. Narrator फिर अगले को बुलाता है। One man had invented the kaleidoscope. वो क्या कहता है, एक आदमी है जिसने क्या खोज किया है, कैलिडोस्कोप। अब कैलिडोस्कोप क्या होता है, सोचने लगे सब। Inventor four hands his kaleidoscope to the palace sage who then hands it on the emperor. अब जो फोर्थ इन्वेंटर था, इन्वेंटर नंबर थ्री था, वो कैलिडोस्कोप लाया, सॉरी इन्वेंटर नंबर फोर था, वो कैलिडोस्कोप लाया और राजा के हाथों में ले जाके रख दिया। एम्परर कहने लगे व्हाट्स दिस, ये क्या है? तो इन्वेंटर ने कहा you look through it, तुम क्या कर सकते हो, इसके थ्रू देख सकते हो। एम्परर कहते हैं it's a telescope, is it? अच्छा ये टेलीस्कोप है, क्या ये टेलीस्कोप है? Well I am afraid that telescopes have already been invented, hard luck, good bye next. वो कहता है कि अरे ये तो टेलीस्कोप है और टेलीस्कोप तो पहले ही इन्वेंट कर लिया गया है, तो sorry good bye, next time तुम इसे ट्राई करना और अच्छा कुछ बना कर लाना। कौन कहता है ऐसा? राजा कहते हैं। अब इन्वेंटर नंबर फोर आता है और वो कहता है it's not a telescope. अब ये इन्वेंटर नंबर फोर नहीं तो Kaleidoscope बनाया। वो कहने लगा ये टेलीस्कोप नहीं है, but you do look through it, पर फिर भी आप इसके आर पार देख सकते हो। तो एम्परर कहता है what's the point of looking through something that looks like a telescope but it isn't a telescope. अच्छा तुम बता रहे हो कि हम इसमें टेलीस्कोप की तरह आर पार देख सकते हैं, पर ये टेलीस्कोप नहीं है, तो बताओ ज़रा ये है क्या? देखो यदि आपको भी समझना है कि Kaleidoscope क्या है तो हमारे वर्ड फाइल में सब कुछ दिया गया है। A kaleidoscope is a tube with coloured pieces of glass inside and mirrors along its length. When you turn the tube and look it to it at one end you see colourful changing patterns.
ये कैलिडोस्कोप एक ऐसी चीज़ होती है जो कांच के टुकड़े लगे होते हैं, मिरर्स के टुकड़े लगे होते हैं इसमें एक थोड़ी थोड़ी दूरी पर, और जब आप ट्यूब को टर्न करके देखते हैं तो कलरफुल चेंजिंग पैटर्न्स दिखाई देते हैं। देखो यहाँ पर आपको पैटर्न दिख रहे हैं। जब आप उसी कांच के थ्रू ट्यूब में अलग-अलग डायरेक्शन से देखते हैं तो कभी आपको ऐसा कलर दिखाई देता है, कभी आपको ऐसा कलर दिखाई देता है। मतलब कांच के टुकड़ों को ऐसे रखा जाता है कि अलग-अलग कलर्स उसमें शेप्स दिखाई देते हैं। अब इन्वेंटर नंबर फोर कहता है कि you look through it, then you twist it and move it, and before you know what's what you find yourself saying oh, or on another day you might look through it and find yourself saying ah, and I have to tell you this. Sometimes people find themselves saying oh, ah all the time. Inventor four कहता है कि जब आप इसे थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे, घुमाएंगे, मूव करेंगे, इसके आर पार देखेंगे तो आप बोलेंगे ये क्या है। कभी आपके मुंह से ओह निकलेगा, कितनी अच्छी चीज़ है। अगले दिन जब आप उसे में देखेंगे तो और दूसरा पैटर्न दिखाई देगा तो आप कहेंगे आह। मतलब आप जितनी बार उसमें देखेंगे अलग-अलग पैटर्न्स आपको दिखाई देंगे। तो जो भी कोई इसमें झांकता है, देखता है, उसके मुंह से हमेशा ओह, आहा ऐसे ही शब्द निकलते हैं। अब राजा कहते हैं but what's the use of that, अच्छा बताओ इसका यूज़ क्या है। I asked for invention that are useful, not for some stupid little thing that makes you say funny noises all the time. Thank you, goodbye, next. Emperor कहते हैं मैंने तो तुम्हें कहा था कि यूजफुल इन्वेंशन लाओ, मैंने ये नहीं कहा था ऐसे स्टूपिड से इन्वेंशन लेकर आओ जो फनी दिखें और उनको देखने पर अलग-अलग नॉइज़ निकले फनी से। तो thank you, good bye, next time हम और अच्छे से देखेंगे और कुछ बना कर लाना। तो इन्वेंटर नंबर फोर कहता है जस्ट ट्राई it sir, मतलब एक बार ट्राई तो करें। तो एम्परर क्रोसली, मतलब ठीक है अब तुम कह ही रहे हो, ओ if I must, यदि तुम इतना बोल रहे हो तो मैं ज़रूर देखता हूँ। नरेटर बताता है, स्टोरी सुनाने वाला, so the emperor picked up the kaleidoscope, he twisted it and turned it, moved it and he looked through it, and when he saw all the colours of the rainbow glowing there and when he saw all those patterns changing over and over again, he said, oh. अब क्या हुआ, नरेटर बता रहे हैं जैसे ही एम्परर ने कैलिडोस्कोप को उठाया, ट्विस्ट किया, टर्न किया, मूव किया और उसके आर पार झांकने लगे, तो उन्होंने देखा कि रेनबो के सारे कलर्स इतने प्यारे ग्लो कर रहे हैं, अलग-अलग पैटर्न्स में दिखाई दे रहे हैं, बार-बार वो पैटर्न चेंज हो रहा है, over again and again and again. तो उनके मुंह से अपने आप निकल जाता है ओह।
ट्विस्ट the kaleidoscope, और उसे ट्विस्ट करते हैं, घुमाते हैं और उनके मुंह से निकलता है आहा, looking quizzically at the kaleidoscope. और बड़े क्विज मतलब क्वेश्चन मार्क देखते हैं, क्वेश्चन मार्क की तरह ये क्या चीज़ है, कैसे इतने सारे पैटर्न एक ही चीज़ में से निकल रहे हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं वो और कहते हैं yes it's very nice but what's it for, it is you, is it useful. वो कहते हैं ये तो बहुत प्यारा है पर ये क्या यूजफुल है। तो इन्वेंटर नंबर फोर कहता है if you think about it, it's very useful. People travel all over the world to look for things like the Grand Canyon or the Eiffel Tower, so that when they see them, they will say, oh and aha. With this invention, you won't have to move out of your chair. All you have to do is carry the kaleidoscope in your pocket. अब इन्वेंटर नंबर फोर कहता है कि यदि आप सोचो तो ये बहुत यूज़फुल है। कैसे? जो ग्रैंड कैनियन मतलब क्या है, एक बहुत बड़ी वैली है, डीप वैली है, घाटी है यूएसए में, अमेरिका में, वो लोग देखने दूर दूर से आते हैं। हम आईफिल टावर देखने कितनी दूर दूर से लोग जाते हैं, हम एडवेंचरस प्लेसेस पर जाते हैं, तो क्या करते हैं हम वहाँ जाकर? कोई यूज़फुल होता है क्या? पर हमारी आँखों को अच्छा लगता है और हमारे मुंह से अपने आप निकलता है, ओह आहा कितनी सुंदर जगह है, कितना प्यारा है, मतलब हमारे ब्रेन को रिलीफ मिलती है। तो बस हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इस इन्वेंशन के थ्रू हम घर बैठे इसे अपने पॉकेट में रख के जहाँ कहीं जाएं हम कैलिडोस्कोप निकाल कर अपने आप को हैप्पी कर सकते हैं, अपने आप को फ्री फील करा सकते हैं। तो एम्परर कहता है वेरी गुड पॉइंट इंडीड, हम्म, बहुत अच्छा पॉइंट है तुम्हारा। इन्वेंटर नंबर फोर कहता है whenever you feel like a quick oh or a quick ah, you take it out, look through it, twist it around it a bit and there you are. Inventor number four कहते हैं कि जब भी तुमको क्विकली चाहिए हो कि अपने आप को खुश करना, बहुत हैप्पी करना, तभी तो हमारे मुंह से ओ और आहा निकलता है। तो जब भी तुम्हारा मन हो खुश होने का तो आप क्या कर सकते हो, इसे उठाओ, इसे ट्विस्ट करो, इसे गोल घुमाओ और बार बार इसमें नए नए पैटर्न्स आप देख सकते हो, जैसे कि आपने अभी देखे। नरेटर कहता है, स्टोरी सुनाने वाला, but the great emperor wasn't listening. पर एम्परर तो उसकी बात सुन, अ, मतलब वो जितनी भी बातें कर रहा था ना उसकी बात ही नहीं सुन रहे थे। क्यों नहीं सुन रहे थे भला? क्योंकि वो बहुत बिजी थे। इस वर्ल्ड के फर्स्ट कैलिडोस्कोप को देखकर बस वो एक ही लाइन बोल रहे थे, ओहो आहा, बहुत हैप्पी हो रहे थे राजा उसको देखकर। अब later, much later, the man received his promise reward. उसके बाद सभी लोगों का उन्होंने, जितने भी लोग थे उनके सभी के इन्वेंशंस देखे, पर प्रॉमिस के अकॉर्डिंग वो खुश किससे हुए? हमारी दुनिया का पहला कैलिडोस्कोप जिस आदमी ने बनाया उससे।
उन्होंने उसे बहुत सारा गिफ्ट में चॉकलेट्स दिए, जैसा कि उन्होंने रिवॉर्ड के लिए प्रॉमिस किया था। अब पैलेस का सेज जो है एग्जिट करता है वहाँ से, return with a huge box labelled 3500 chocolate biscuits. Palace का जो सेज पर्सन जो कंटिन्यूसली क्या कर रहा था, काउंटिंग बता रहा था कितने लोग आए हैं, कितने इन्वेंटर्स आए हैं, वो वहाँ से जाता है, एक बहुत बड़ा बॉक्स जिसमें 3500 चॉकलेट बिस्किट्स हैं वो लेकर आता है और कहता है there are you, there you go your prize, ये तुम्हारा प्राइज़ है। It's 3500 chocolate biscuits freshly baked in the emperor's brand new fan forced oven. Fan forced oven means एक ओवन है जो खाना फटाफट बना देता है। तो वो कहता है ये जो 3500 चॉकलेट बिस्किट्स हैं ये तुम्हारे लिए अभी अभी पकाए गए हैं एम्परर के ब्रांड न्यू ओवन में। ठीक है, तो ये स्टोरी जो है मार्क्स कैथ्यू ने राइट की है। किसने राइट की है? मार्क्स कैथ्यू ने। ओके, ये बहुत ही प्यारी स्टोरी थी, ये बहुत ही प्यारा ड्रामा था जो अभी हमने देखा। अब आप इस स्टोरी को, इस ड्रामा को और अच्छे से यदि आप इसे एंजॉय करना चाहते हैं तो आप इसे प्ले भी कर सकते हैं। आपके घर में यदि दो चार लोग हों, आप कहीं बच्चों के साथ गेम खेल रहे हों, तो इस ड्रामा को प्ले ज़रूर कीजिएगा ताकि ये स्टोरी हमें और अच्छे से समझ में आ जाएगी। ओके, फिर भी यदि कोई आपको डाउट हो, स्टोरी समझ में नहीं आई हो, कहीं कोई प्रॉब्लम हो, तो आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। Thank you so much.